सुप्रभात। क्लास फिफ्थ। बच्चों, आज हम आप लोग को पाठ 21 पढ़ाएँगे। पाठ है कहानी लेखन। तो बहुत अच्छी कहानी है, ध्यान से सुनिएगा। कहानी का नाम है राजा और मूर्ख मित्र। एक राजा था, उसने एक बंदर पाल रखा था। राजा को अपने बंदर से बहुत प्रेम था, इसलिए वह उसकी सारी शरारतें सहन कर लेता था। बंदर प्रायः दूसरों को भी नुकसान पहुंचाता था, परंतु राजा के प्रिय बंदर की शिकायत कौन करे। जब राजा सोता था तब बंदर उसे पंखे से हवा करता था। एक रात बंदर पंखे से हवा कर रहा था। सोते हुए राजा की नाक पर बार बार एक मक्खी बैठ जाती थी। मूर्ख बंदर को गुस्सा आया और उसने नाक पर बैठी मक्खी को मारने के लिए तलवार उठा ली। इससे पहले कि बंदर तलवार से वार करता, वहीं छिपे एक चोर ने उसे डांट कर भगा दिया। शोर से राजा की आँख खुल गई। चोर ने उसे पूरी घटना सुनाई। राजा ने चोर को प्राण बचाने के लिए धन्यवाद दिया, वह अपना पहरेदार नियुक्त कर दिया। तो बच्चों, आप लोग को कुछ इस कहानी से कुछ समझ में आया? चलिए हम आप लोग को बताते हैं। मूर्ख मित्र से बुद्धिमान शत्रु कहीं अच्छा है। तो बच्चों, ये कहानी आप लोग हिंदी सेकंड की कॉपी में लिख लीजिएगा। धन्यवाद।